हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Bullet Guru, मैं जितेंद्र। दोस्तों आज जो हम यूज़ करने वाले हैं W D forty Continental G T में। एंड दोस्तों इसको मैं यूज़ करने वाला हूँ chain cleaning के लिए। दोस्तों chain cleaning के लिए बहुत लोगों को डाउट था कि इसको यूज़ करना है नहीं करना, डब्ल्यू डी फोर्टी को यूज़ करते नहीं करते हैं, because कई लोगों के अलग अलग डाउट है, वो आगे हम वीडियो में कवर करेंगे। एंड इसको किस तरह से यूज़ करते हैं अपनी बाइक में वो भी बताने वाला हूँ, तो मेक श्योर इस वीडियो का आखिर जरूर देखिए। चलिए जानते हैं। तो दोस्तों ये है डब्ल्यू डी फोर्टी जो कि मैं यूज़ करने वाला हूँ। इसमें अभी आ रहा है स्मार्ट स्ट्रॉ। अगर आप ये देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको जो है यहाँ से स्प्रे कर सकते हैं। अगर वाइड आपको स्प्रे करना है तो यहाँ से स्प्रे कर सकते हैं, और अगर नैरो कुछ एरिया में स्प्रे करना है तो आप इसको स्ट्रेट करके यहाँ से स्प्रे कर सकते हैं। तो इस तरह से जो आप इस स्ट्रॉ को जो है, स्मार्ट स्ट्रॉ को जो है टू इन वन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यूज़ करने वाला हूँ इसको chain cleaning के लिए। एंड chain cleaning कुछ टाइम पहले मेरे ये मेरे ब्रदर की जी टी है, तो उनने जो है बाहर से कराया था। And see the condition, over lube की वजह से पूरा chain जो है वो पूरा डस्टी हो चुका है, पूरा chain जो है lube जो है वो व्हील पे भी लग चुका है। ये आप देख रहे हैं पूरा lube हो चुका है। तो आज इसको chain cleaning करने वाले हैं। chain cleaning किस तरह से यूज़ करते हैं और लोगों के क्या क्या डाउट हैं इस पर, वो भी इस वीडियो में क्लियर करूंगा। एंड इसको किस तरह से क्लीन करके कैसा रिजल्ट आता है ना, वो भी इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले क्लीन करता हूँ फिर आगे बात करते हैं। तो दोस्तों डब्ल्यू डी फोर्टी यूज़ करने से पहले जो है इसको यूज़ करूँ उससे पहले जो है मैं थोड़ा सा पहले कपड़े से थोड़ा साफ़ कर लेंगे इसको, ताकि डस्ट जो है ऊपर ऊपर की निकल जाए। उसके बाद जो है हम इस पर स्प्रे करेंगे। एंड एक वार्निंग मैं देना चाहूँगा स्टार्टिंग में ही, कभी भी chain cleaning या chain lube जो है वो बाइक को स्टार्ट करके मत करिए। बहुत लोगों के फिंगर कटिंग के जो है इश्यूज आते हैं, तो हमेशा जो है स्टैंडिंग में हाथ से ही जो है व्हील रोटेट करिए एंड ईजिली जो आप कर सकते हैं। तो अभी क्लीनिंग क्लीन करते हैं बस कपड़े से पहले chain को, उसके बाद जो है इसमें chain डब्ल्यू डी फोर्टी जो है chain cleaner की तरह यूज़ करेंगे। तो साइड साइड जो है हल्का क्लीन कर दिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसका जो ये स्ट्रॉ है, नैरो स्ट्रॉ है, वो ऑन करके मैं स्प्रे करना चालू करूँगा।
दोस्तों मैंने अभी W D forty use किया एंड सारा जो है अभी टपक रहा है, ये देखिए सारा डस्ट गिर रहा है यहाँ पर। एंड chain अभी क्लीन हो गई, मैंने तो इसको कपड़ा भी नहीं मारा, तो chain ऑलमोस्ट जो है क्लीन जैसी हो गई है। एक बार कपड़ा मार दूंगा, एक बार हल्का दोबारा स्प्रे करूँगा, that's it, ये पूरे पूरी क्लीन हो जाने होने हो जाने वाली है। एंड डब्ल्यू डी फोर्टी आपको मालूम है मल्टी मल्टीपर्पज़ स्प्रे होता है, आप किसी पार्ट में यूज़ कर सकते हैं, चाहे रस्ट हो, चाहे कोई बोल्ट स्टक हो गया हो, या फिर कोई क्लीनिंग करना है, किसी को हल्का lube करना है, इसमें हल्का lube पार्टिकल भी होता है। तो दोस्तों chain cleaning हो चुकी है, मैं क्लोज करके दिखाता हूँ आपको। बहुत ही सही, जो ओवर lube के जितने भी डस्ट लग गया था ना वो पूरी तरह से क्लीन हो गया है, एंड वो भी एक ही स्प्रे में। दूसरा स्प्रे अभी तक मैंने किया भी नहीं है एंड ऑलमोस्ट जो है क्लीन लग रहा है, ये देखिए। तो दोस्तों बहुत लोगों को डाउट है कि डब्ल्यू डी फोर्टी क्या हम chain cleaning के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों टोटली आप यूज़ कर सकते हैं। कई लोगों को लगता है इसकी ओवरिंग में प्रॉब्लम होगा, ये होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप लाइट क्वांटिटी किसी भी चीज़ का यूज़ करते हैं ना तो प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ओवर lube या ओवर क्लीनिंग करते हैं तो उसके वजह से प्रॉब्लम आती है। लाइट क्वांटिटी यूज़ करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एंड क्लीनिंग जो है ईजिली हो जाएगा। जैसे मैंने दिखाया था पूरा डस्ट जो है जैसे मैंने स्प्रे किया सारा नीचे जो है गिरना शुरू हो गया था एंड chain cleaning बहुत जल्दी क्विकली जो है इससे हो गया था।
तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने एज अ chain cleaner में डब्ल्यू डी फोर्टी यूज़ किया है एंड उसका रिजल्ट बहुत ही सही था एंड ईजी टू यूज़ है। आप नॉर्मल क्वांटिटी में ही जो है कोई भी चीज़ क्लीनिंग, मतलब chain cleaning या फिर कोई भी रस्ट एरिया है या फिर कोई बोल्ट स्टक हो गया है, ऐसी एरियाज़ में इसको यूज़ करते हैं। ये मल्टीपर्पज़ स्प्रे होता है एंड मैं अगर अगर आप बाइक या कार रखते हैं ना तो मैं टोटली रिकमेंड करूँगा कि आपके घर में ज़रूर होना चाहिए। बहुत सारे काम जो है आराम से आता है। ये फाइव हंड्रेड एम एल का पैक है, इसमें स्मार्ट जो है स्ट्रॉ आ गया है, जिससे कि आप जो है वाइड एरिया या नैरो एरियाज़ में भी जो है आराम से स्प्रे कर सकते हैं। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, जाके वहाँ से चेकआउट करिए, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। एंड यहाँ वीडियो कनेक्ट करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए वीडियो, ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। बाय।